इसका जो कोजिटिव एजेंट है वो है न्यू स्टेन ओव कोरोना वाइरस यह क्या होता है यह कोरोना वाइरस फैमिली को ही बिलोंग करता है जो के 2003 में इसको पहले से ही अलरी फाइंड आउट किया हुआ है और जो इसका इंक्यूबेशन प्रिट रहता है वो रहता है टू टू सेवन डेस में और यह कैसे ट्रांसमेट होता है यह क्लोज कॉन्टेक्ट होने से जो भी एक इनफेक्टिट परसन होता है उसकी वज़े से यह ट्रांसफर हो सकता है यह फिर ट्रांसमेट हो सकता है अगर हम इसके साइनेम सिंट्रिंस की बात करें तो पेशेंट को फीवर हो सकता है मैलेश हो सकते है मतलब पेशेंट इसमें डिसकमफर्ट फील कर सकता है जिसको सास का वायरस पेशेंट में चला जाता है पेशेंट बलर चीज़े दिखाई देगी मतलब कि एक तरह से अनकोंसियस शो उसके सिम्टम्स दिखाई देते हैं एक तरह से पेशन कोई भी चीज़ अच्छा से देख नहीं पाता है उसमें डिसकमफर्ट फिल करता है एक तरह से चक्कर आ सकते है पेशन में और नेक्स्ट है मायलजी ह मतलब कि मसल्स पें पेन होना कप पेशन को कफ हो सकता है पेशन के गले में दर्द हो सकता है नोज से डिस्चास निकल सकता है रनिंग नोज हो सकती है क्योंकि पेशन को चिल्स भी हो रही थी इस वज़े से रनिंग नोज भी हो सकता है तो यह क्या है यह सारे वाइरल डिज के सिंटम स्वेट होंगे नेक्स्ट है कॉंप्लिकेशन और का रहते है सार्स के तो cuálस में में चृट सब्सक्राइब hip तरह से होती है, चोक्स भी हो सकता है, चोकिंग जिसे हम बोलते हैं, तो इसमें क्या है, पीशन्ट को डिसनिया की कंडिसन्स रहती है, मतलब कि सास लेने में परेशानी हो सकती है, तो ये सबी मेंली क्या होते हैं, ये सबी जो सिम्टम्स दिखाए दे रहे हैं, वो सारे रेस् की फैमिली का ही बिलोंग करता है न्यू स्टेन आफ कोरोना वाइरस जो ओलरी ये फाइंड आउट के जा चुकी है 2003 में इसका जो इंकुबेशन प्रेड है वो 227 डेस होता है और ये ट्रांस्मिट कैसे होती है? क्लोज कॉंटेक्ट में होने से और या फिर ड्रोपलेट इंफेक्शन की वज़े से पेशन में क्या सिम्टोंज दिखाए देंगे? फीवर, मैले, चिल्स, हैटेक, डिजिजने, स्मायल जिया, कफ, सोर, थ्रोट और रनिंग नोस अगर कॉंपलिकेशन देखे तो पेशन को ARDS हो सकते हैं, पल्मरी डीकंप्रेशन हो सकते हैं, जिसमें रैस्पेटी सिस्टम हारा सबसे ज़्यादा अफेक्ट होता है, नेक्स्ट हम बात करते हैं, कॉमनिकेबल डीजिस की पोलियो मलाइटेस, पोलियो मलाइटेस के हैं, इसका जो कोजिटिव एजेंट है, वो है पोलियो वाइरस, क्योंकि हम पोलियो मलाइटेस की बात कर रहे हैं, तो इसका वाइरस भी क्या होगा, पोलियो, जिससे आप लोग को इजी याद हो सकें, और जो इसका वाइरस है वो कॉन सा होता है वो ये भी RNA वाइरस को ही फिलोंग करता है कुन सा जो पोलियो मिलाइटिस होता है वो RNA वाइरस को बिलोंग करता है ये RNA वाइरस की family का वाइरस होता है POLियो मिलाइटिस और हर साल 24 अक्टूबर को वर्ल्ड में polio day के नाम से इसको celebrate किया जाता है polio devices को हम बोलते हैं और जो इसका incubation period है वो साथ से 14 दिन के बीच का रहता है अगर हम इसका transmission देखे कि polio malatis फैलता कैसे कैसे transmit होता है तो fecal, oral root and droplet बहुत से persons जो polio virus से infected होते हैं वे बीमार नहीं दिखते हैं कई लोग जिन में symptoms दिखाई नहीं देते हैं वो क्या होते हैं infected होते हैं लेकिन symptoms दिखाई नहीं देते हैं और नहीं उसके किसी भी तरह के symptoms उसमें आगे दिखाई देते हैं मतलब कई बार दिखाई भी देते हैं कई बार नहीं दिखा जाते हैं तेकि ऐसा नहीं है कि अगर दिखाई नहीं दे रहे हैं तो उसको polio नहीं है तो अगर हम देखे जिन लोगों में इसके symptoms दिखाई देंगे तो उनमें paralysis देखने को मिलता है तो दो condition होगा जिसमें symptoms दिखाई दे रहा है और जिसमें symptoms दिखाई नहीं दे रहा है तो यहाँ पे हम paralysis किसको बोल रहा है जिसमें symptoms polio के दिखाई देते हैं तो उसमें क्या है? paralysis देखने को मिलता है कई बार ये इतनी fatal हो जाती है fatal मतलब कि बहुत ज़दा अगर जिसको भी paralysis दिखाई देता है उसमें बहुत सारा severe condition अकर हो जाते है fatal condition माने जाते है उसमें इसमें patient की क्या हो जाते है अगर fatal condition हो जाते है severe case बन जाता है patient को तो उसमें क्या है उस patient में उसकी death भी हो सकते है चेक है? next है vaccination में भी दे सकते है और जो OPV है उसको हम mouth के through दे सकते है जैसे drop डालका माउथ में drop के through भी हम इसको दे सकते है WHO ने recommended किया था कि सभी children's को fully vaccinated करा जाए polio से related polio की against जो है pulse polio immunization program in India in 1995 pulse polio immunization program इंडिया में launch किया गया था 1995 में इसमें एक बार हम फिर से revise कर लेते है polio immunization polio immunization का जो virus होता है वो है polio virus worldwide इसको celebrate किया जाता है 24th October को इसका जो incubation period है वो है 7 to 14 days और जो transmit होता है ये fecal oral route से होता है droplet से होता है vaccine की अगर हम बात करें तो OPV होता है और inactive inactivated polio vaccine जो कि एक हम injections के तुरू दे सकते है और एक हम जो OPV है उसको हम किसे देते है mouth के तुरू drop डाल कर दे सकते है जो pulse polio immunization program है उसको इंडिया में जो launch किया गया था वो 1995 में किया गया था next communicable disease is mums जिसको हम बोलते है parotitis mums को parotitis के नाम से जानते है लेकिन क्यों? क्योंकि इसमें जो parotrit gland होते है इसमें infections देखने को मिलते है और इस inflammation के वज़े से ही जो parotrit gland होते है इसमें pain अकर होता है इसका जो अगर हम cogitive agent की बात करें तो paramixovirus होता है virus का नाम है paramixov यह member होता है rubiola virus family का rubiola नहीं है यह यह rubiola virus है यह family को belong करता है paramixov और इसके transmission की बात करें तो यह कैसे transmit होता है droplet के वज़े से यह भी transmit होता है incubation plate जो रहता है वो 2-3 सबता तक रहता है usually 18 days तक होता है और इसमें पेशिंट में जो symptoms दिखाई देते हैं वो हता है pain रहता है patient को swelling हो जाते है एक याद दोनों side भी हो सकता है दोनों side भी हो सकता है paracrit gland पर और उसके बाद क्या होता है जो some lingual and some mandible glands होता है उसमें भी pain दीरे-दीरे अकर होने लग जाता है mandible glands अकर उसमें mandible, sorry mandible, some mandible होता है glands उसमें भी क्या होता है pain दीरे-दीरे अकर होने लग जाता है वहां पर भी pain दीरे-दीरे पहुच जाता है कान में दर्द होने लग जाता है stiffness रहती है stiffness का मतलब होता है rigidity रहती है एकदम से अकर जाता है वहां का area और opening the mouth mouth open करने में भी patient को problem आती है और इसका जो आपकर complication देखे कि mumps में और क्या complication हो सकती है orchitis, overitis, ovaritis, pancreatitis orchitis का मतलब होता है कि जो testicles होते है उसमें inflammation हो जाती है overitis मतलब ovary ovaritis मतलब ovary में inflammation हो जाना और pancreatitis मतलब कि जादर children's में देखे जाती है सारे disease orchitis, pancreatitis यह क्या होती है बच्चों में देखने को मलती है जिसमें pancreatitis में inflammation हो जाता है patient को किसके वज़े से parototitis के वज़े से क्योंकि इसमें parotoid gland क्या हो जाता है infected हो जाता है inflammation बढ़ने लग जाती है दीरे दीरे body में glands की वज़े से आगे वाले glands को भी यह infected करता रहता है वहाँ पे swelling अकर हो जाती है और mouth भी अच्छे से हमारा open नहीं हो पाता है इस conditions में next communicable disease is rubella rubella's other's name is german measles and its causative ascent is RNA virus RNA virus of toga family RNA virus जो की toga family को बिलोंग करता है जो toga है वो actually एक virus है जो की mosquito से भी हमारी body बेट transmit हो सकता है rubella एक common infection है जो की कई countries में दिखा जाता है और हर साल एक लाग से भी जादा इसके cases देखने को मिलते है जो rubella है एक latin word है जिसका मतलब होता है little red मतलब छोटा लाल रंग का दाना 1814 में जर्मन जो physician थे उन्होंने इसको describe किया था जर्मन measles को और उन्होंने के नाम से ही जर्मन physician के नाम से ही बात करें तो यह 40 से 80 nanometer size का देखा जाता है और incubation period देखे तो इसका जो average रहता है days के according 18 days का होता है अगर हम weekly बात करें तो 2-3 weeks में इसका incubation period देखने को मिलता है transmission, waste aim, droplet, syneam symptom जो होता है chorizer chorizer का मतलब होता है सर्दिजू काम जैसे symptoms देखने को patient में मिलते है throat मतलब गले में ख्रास रहती है low grade का favor रहता है patient को lymphadenopathy, lymphadenopathy lymph nodes में swelling हो जाती है patient को racist रहते है patient को अगर हम इसके complications की बात करें complications मैंने इसमें नहीं लिखे लेकिन फिर भी आप सुन लीजेगा जो complication रहते है रूबेला जर्मन मेजल से होता है patient को arthralgia, arthralgia का मतलब होता है patient में joint pain रहता है जिस patient को रूबेला की condition देखने को मिलती है जो भी ये symptoms दिखाई देते है उनकी वज़े से ज़्यादा severe condition होने की वज़े से patient को arthralgia हो जाता है, मतलब severe joint pain अकर होता है patient को और ये जो रूबेला जर्मन मेजल से होता है children's में rare cases में देखने को मिलता है लेकिन adult female में 70% cases जाज़ दर adult female के देखे जा सकते है रूबेला के, एक पर हम fairifice कर लेते है, इसका जो cognitive agent होता है, वो RNA virus होता है जो कि toga family को belong करता है और इसका जो रूबेला जो है एक Latin word है, जिसका मतलब होता है little red, और इसको describe किया था जर्मन फीजिस यहने 18-14 बे और इनी के नाम के वज़े से इसका नाम रखा गया है, जर्मन मेजल इसका जो incubation period है वो 18 days कर रहता है और transmit, यह भी droplet infection के वज़े से transmit होता है main complication है इसका रूबेला जर्मन मेजल का वो है arthralgium, severe joint pain next is influenzae influenzae का जो causative agent होता है वो है type A, type B and type C virus जिसको हम बोलते है जो इसका जो virus है, जो mainly virus यूज होता है वो नाम लिया जाता है orthomyxoviright क्या बोलते है इसको orthomyxoviright के नाम से ये इस family को belong करता है तो कई बार questions हाता है influenzae जो virus है, वो कौन से family को belong करता है तो उसका नाम होता है orthomyxoviright अगर हम इसके incubation period की बात करें तो इसका जो incubation period रहता है वो है 18 से लेके 72 hours के बीच में और ये transmit कैसे होता है ये भी drop late की वज़े से होता है क्योंकि ये communicable disease है और अगर हम patient में देखे तो इसमें patient में कहके symptoms दिखाई देते है influenzae से patient को fever आ सकता है patient chills विक्ण से ठंडा सरीर पढ़ सकता है muscles problem muscles pain हो सकता है patient को ख़फ खासे हो सकता है congestions खराहट रह सकती है running nose nose से discharge निकल सकता है headache patient को हो सकता है या fatigue feel कर सकता है patient थकावाट महसुच ज़्यादा करता है next है complication patient में influenzae के वज़े से क्या क्या complication हो सकते है पहला है race syndrome race syndrome से मतलब कि patient में neurons की problem सबसे ज़्यादा अकर होते हैं जिसमें patient confused भी रह सकता है next है pneumonia pneumonia ज्यादा तर बच्चों में देखा जाता है acute sinusitis acute sinusitis में क्या होता है patient की जो sinus की problem होती है इसमें sinus में inflammation हो जाता है लेकिन कैसे वो सिर्फ एक minor तोड़ पर होता है लेकिन फिर भी यह क्या है complication है bronchitis bronchitis inflammation हो जाना infection ज्यादा फैल जाना तो यह भी क्या है यह भी respiratory system को ही क्या है effect कर रहा है अगर हम इसके vaccination की बात करें तो यह भी दो तरह से दिया जा सकता है nasal spray या फिर nasal root से लेकिन जो influenza है एक ऐसे vaccine है जिसमें हम nasal root से भी हम इसको दे सकते है एक बार हम इसको revise कर लेते हैं influenza का जो causative agent है और जो इसका incubation period रहता है वो है 18 to 72 hours transmit यह भी droplet से होता है syndrome symptoms patient में fever, chills, muscles, egg, curve, congestions, running, nose, headache and fatigue देखने को patient में मिलता है complications, thin mean complications है race syndrome, pneumonia, acute sinusitis और bronchitis पेशन में देखने को मिलता है vaccination देखे तो patient में दो तरह से vaccinate क्या जा सकता है influenza के against एक होता है nasal spray और एक होता है nasal root ज़िय मिलता है कि अएड़ तो मेंहोता है तो में तो में आपबढ़ तो में अएड़